हाई गाईज, बलकल बैक तो माई चानल, पिंक फाइब्स और मैं हुरुपशा और आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करूँगी कैसे अपकी आईब्राउस को ज्यादा से ज्यादा थिक बना सकतो मतलब अब जितना चाहते हो नहीं और ओविसली विद होम रेमेडी तो मैं एक बात बोलना चाहते हूँ कि ये होम रेमेडी बिलकुल डिफरेंट है बिलकुल डिफरेंट तरिके से यूज करना है आपको ज्यादा मत नहीं बोलूँगी चलिए देख लेते कैसे ये होम रेमेडी करना है आपके आइब्रोज को Home Remedy से, मेरा ये डिफरेंट वाले Home Remedy से थिंख बना सकतो, तो चलिए वीडियो में Move On करते हैं So first step को लेना है एक लोहे की बरतन, अपकी घर में जो लोहे की बरतन अवेलेवल है आप वो यूज कर सकतो पर लोहे की बर्तन ही यूज़ करना है अपको और उसके बाद आपको लेना है एक हर्तो की और उसको पानी में डैप करके अच्छे से लोहे की बर्तन की उपर रब करना है तो थोड़ी दिर ऐसे रब करने के बाद अब दिखोगी कि ऐसा वाला एक पेस्ट क्रियेट होगी अपकी बर्तन की उपर और इसको ही अपकी आईब्रोस में यूज़ करना है कैसे वो देख लेते हैं सो फर्स्ट आपको लेना है एक एरबर्ड और उनी एरबर्ड में थोड़ा से पेस्ट आपको उठा लेना है अपकी लोहे की बर्तन से और उनको अच्छे से अपकी आईब्रो में अप्लाई कर लेना है यह एक eyebrow mask की तरह काम करते हैं आपकी eyebrow related जो जो problem है वो सब यह cure कर देंगी So guys, night में आपके skincare routine complete करने के बाद आपको यह mask आपके eyebrows में use करना है और overnight उसको छोड़ देना है क्योंकि जब आप कोई चीज overnight try करोगे न तब उसकी result अच्छा और best होता है And next morning इसको wash कर लेना है face wash से Guys, मैं फिर से एक बात बोल लिए हूँ कि आपको एक बात जरूर ध्यान रखना है कि आपको लोही की button ही use करना है हर्टो की हमारी dark circles को remove करने के लिए हमारी eyes के लिए बहुत ही अच्छा होता है पर अब जब हर्टो की को एक लोही की button की ऊपर rub करके उनकी paste को अपकी eyebrows में apply करोगे ना तब आपकी eyebrow related सारी problems एकदम जिन्दकी के लिए cure हो जाएगी तो आप मेरा year remedy एक बार के लिए ज़रूर फॉलो करना मैं 100% guarantee कर रही हूँ कि आपकी काम 7 days की अंदर हो जाएगी अगर आप मेरा year remedy फॉलो करेंगे ना तो मेरी साथ comment section में आपकी experience की बार में ज़रूर शेयर करना मुझे बहुत ही अच्छे लगेगी नेगटिव हो या positive हो जो भी हो मेरे साथ जरूर शेयर करना comment section में so अगर अपकी मेरा ये वीडियो हेल्फुल हुआ आपके लिए तो वीडियो को एक लाइक तो जरूर कर देगी आप और अपकी friends और family के साथ जरूर शेयर कर देना so guys अपकी लिए बाब बाई see you soon on the next video